तो अपन थे हम्म यहाँ से पढ़ाना था। रुक्ष गुण जो होता है उसमें कौन से महाभूत होते हैं? वायु महाभूत और अग्नि महाभूत होता है। और कार्मुकत्व यानी इसके कर्म डिटेल से बताए गए हैं कि रुक्ष गुण जो होता है शरीर में रुक्षता लाता है, खरता लाता है, विशुद्धता करता है। और रुक्ष गुण है, वायु और अग्नि महाभूत है तो कफ और कफ का तो क्या होगा? शामक होगा। रुक्षता है, रुक्ष खुद रुक्ष गुण है तो क्या करेगा? वात को बढ़ाएगा। और रुक्ष के अंदर सबसे अच्छा एग्जाम्पल किसका आता है? रुक्षता करता है मतलब शोषण करता है, मतलब बाजरा जो होता है वो। अब आता है मंद गुण यानी कि डल, यानी कि शमन करने वाला गुण। किसी भी दोषों को दबाना है, संशमन कर्म करते हैं तो उसमें कौन से द्रव्य यूज करते हैं? मंद गुण वाले द्रव्य यूज करते हैं। तो संशमन कर्म करता है कौन सा गुण? मंद कर्म, सॉरी मंद गुण। भौतिक स्वरूप देखते हैं, जो द्रव्य शरीर में जाकर देर से और धीमी गति से कार्य करता है उसे बोलते हैं मंद गुण। परिभाषा देखना, यस्य शमने शक्ति स मंद है, जिसके अंदर दोषों का शमन करने की शक्ति होती है, दोषों को दबाने की, यानी कि जो उत्कृष्ट अवस्था में है उनको बाहर नहीं लाना है, क्योंकि बाहर लाएंगे तो वो शोधन हो जाएगा। और शोधन करने का गुण जो होता है वो तीक्ष्ण गुण में और उष्ण गुण में होता है। जब भी जब हम बोलते हैं ना शोधन करवाने वाले द्रव्य लेते हैं तो वो तीक्ष्ण उष्ण औषधियों से युक्त होने चाहिए, गुणों से युक्त होने चाहिए, वही औषधियाँ लेते हैं। तो मंद गुण क्या करता है? शमन करेगा। और तीक्ष्ण और उष्ण गुण क्या करेगा? संशोधन करेगा। इसीलिए जो महाभूत भी होंगे वो उसी के हिसाब से होंगे। जो तीक्ष्ण गुण पढ़ेंगे आगे उसमें अग्नि महाभूत होगा, और जो मंद गुण है उसके अंदर जो महाभूत है वो है पृथ्वी और जल महाभूत, यानी हैवी महाभूत। देखिएगा, जिसमें दोषों को शमन करने की शक्ति होती है उसे बोलते हैं मंद गुण। भौतिक संगठन देखना, पृथ्वी और जल महाभूत की प्रधानता होती है। कार्मुकत्व मंद गुण सभी क्रियाओं को शिथिल कर देता है और अल्प कर देता है, यानी कि स्लो कर देता है सभी प्रोसेस को। दोष देखना, जल महाभूत है तो कफ को बढ़ाएगा और क्या करेगा? पित्त का शमन करेगा। क्लियर है? नेक्स्ट है आठवां तीक्ष्ण गुण। मुख्य कर्म है शोधन कर्म करेगा। भौतिक स्वरूप है कि शीघ्रता, शोधन कर्म करवाते हैं तो शीघ्र कार्य करने वाली औषधियां लेते हैं, तो इसीलिए कौन सी औषधियां लेते हैं? तीक्ष्ण गुण वाली, और तीक्ष्ण लेती हैं अपन, तीक्ष्णता होती है इन इन गुणों के अंदर। ये जो गुण होता है वो तीक्ष्ण होता है और शीघ्र शीघ्रकारी होता है। परिभाषा देखना, यस्य शोधने शक्ति स तीक्ष्ण है। हेमाद्री के अनुसार परिभाषा बताई गई है कि जिसमें शोधन करने की शक्ति होती है, जिस गुण में शोधन करने की शक्ति होती है उसे बोलते हैं तीक्ष्ण गुण। <coughs> <clears throat> भौतिक संगठन, अग्नि महाभूत की प्रधानता होती है, क्योंकि अग्नि महाभूत होता है उसी कारण क्या होता है, तीक्ष्ण गुण क्या करता है, दोषों को उखाड़ के बाहर ले आ सक, ले आता है। इसी कारण हम पंचकर्म करवाते हैं, वमन विरेचन आदि कर्म जो करवाते हैं वो तीक्ष्ण गुण वाली औषधियों से करवाते हैं। कार्मुकत्व देखना, ये द्रव्य शरीर में जलन करते हैं, पाक करते हैं, सीधी सी बात है, अग्नि महाभूत है तो करेंगे, और स्रावों को बढ़ाते हैं। पित्त को बढ़ाने वाला होगा और कफ और वात का शमन करने वाला होगा। पित्त बढ़ाएगा अग्नि महाभूत के कारण, कफ और वात का शमन करेगा अग्नि महाभूत के कारण। एंटी प्रॉपर्टी है बिल्कुल इसके कारण। अब आता है स्थिर गुण, यानी शरीर के अंदर जो स्थिरता लाता है, स्टेबिलिटी लेके आते हैं वो गुण। और स्टेबल जो होती है वो सिर्फ एक ही महाभूत होता है, वो होता है पृथ्वी महाभूत। तो सोचने वाली बात ही नहीं है, इसलिए महाभूत तो याद हो जाएगा पृथ्वी महाभूत। मुख्य कर्म होता है स्थिर है तो धारण करना। भौतिक स्वरूप देखना, जो चीर स्थायी होता है, जो स्टेबल होता है, जो गतिहीन होता है, उसे बोलते हैं स्थिर गुण। कार्मुकत्व देखना, ये द्रव्य वात और मल का स्तंभन करते हैं, मतलब कि उनको रोक देते हैं, किसी भी स्राव को, फ्लो को रोक देना, चाहे वो अपान वायु की गति हो, चाहे फिर वो मल की गति हो, मल की सारक गति हो, उसको रोकना, उसको स्तंभन करना। और ये क्या करेंगे, जब स्तंभन करते हैं तो क्या करेगा, कफ को बढ़ाएगा, तो ये क्या करेंगे, कफ वर्धक होते हैं। नेक्स्ट है सरगुण, दसवां फ्लो वाला, जिसके अंदर प्रेरण करता है, मतलब कि सरगुण गतिमान या गतिशील। मुख्य होता है प्रेरण कर्म, यानी कि मल की या फिर अपान वायु की ऑब्स्ट्रक्शन को हटा के, उसके ऑब्स्ट्रक्शन को हटा के उसकी अनुलोमन गति करवाना, एक तरह से होती है प्रेरण गति। उसके फ्लो को वापस से, ऑब्स्ट्रक्शन को हटा के उसके फ्लो को नियमित रूप से करना। भौतिक स्वरूप देखना, सरगुण गतिशील होता है। परिभाषा, यस्य प्रेरणा शक्ति स शक्ति ही स सर है। हिमाद्री के अनुसार जिसमें प्रेरणा यानी कि मल की प्रवृत्ति करने की शक्ति होती है उसे बोलते हैं सरगुण। भौतिक संगठन, जल महाभूत की प्रधानता होती है, क्योंकि जल ही होता है जिसके अंदर क्या होता है, सर का गुण होता है, फ्लो बहने का गुण होता है, फ्लो का गुण होता है, तो जल महाभूत वात और मल का परिवर्तन करवाता है और सरगुण क्या कहता है, अनुलोमन कहा गया है एक तरह से। एक तरह से जैसे विरेचन मान सकते हैं, विरेचन कर्म करवाता है तो वो हो गया। वो विरेचन वाले जो कर्म करवाते हैं उनके अंदर कौन सा महाभूत होता है, पृथ्वी और जल महाभूत ही होता है। तो सरगुण के अंदर कौन सा महाभूत होगा, जल महाभूत होगा। इसलिए ये क्या करेगा, वात को बढ़ाने वाला होता है और कफ को बढ़ाने वाला होता है। अनुलोमन गति करवा रहा है ना, इसलिए वात को बढ़ाने वाला होता है। अब आता है मृदु गुण, जिसे बोलते हैं कोमल यानी कि सॉफ्टनेस, यानी शरीर के अंदर मृदुता उत्पन्न करना, मुलायम। मुख्य क्रम होता है श्लथन यानी शिथिलता। मुख्य क्रम आपको याद करना है भौतिक स्वरूप, अवयवों में शिथिलता उत्पन्न करना। परिभाषा, यस्त्र श्लथने शक्ति ही स मृदु। हेमाद्री के अनुसार जो द्रव्य शरीर में शिथिलता उत्पन्न करता है, यानी अपना जो मांस होता है उसमें ढीलापन लेके आता है, उसे बोलते हैं मृदु गुण। भौतिक संगठन है कि जल महाभूत और आकाश महाभूत की प्रधानता होती है। जल महाभूत होता है वही करता है मृदु का क्रम, किसी भी चीज को सॉफ्ट करना है तो। कार्मुक्त द्रव्यों के बाह्य और आभ्यंतर यूज करने पर कोमलता होती है, या तो इनका बाह्य यूज करें या आभ्यंतर यूज करें तो शरीर क्या होगा, कोमल होता है, शिथिलता उत्पन्न होती है। दाह पाक और काठिन्य का शांत करता है क्योंकि जल महाभूत होता है। वात और पित्त का तो शमन होगा, जल महाभूत के कारण कफ को बढ़ाएगा और वात पित्त का शमन करेगा। नेक्स्ट बारह नंबर, कठिन गुण यानी कि कठोर, स्टेबिलिटी, हार्ड यानी कि दृढ़ीकरण। मुख्य क्रम क्या हुआ इसका, कठिन गुण का दृढ़ीकरण करेगा, यानी शरीर को स्ट्रेंथ, शरीर की स्ट्रेंथ को बढ़ाना। भौतिक स्वरूप अवयवों में संघात उत्पन्न करता है। परिभाषा देखना, यश दृढ़ीकरणे शक्ति स कठिन है। हेमाद्री के अनुसार जिसके सेवन से शरीर में दृढ़ता, कठिनता उत्पन्न होती है उसे बोलते हैं कठिन गुण। ऑब्वियसली और कठिन गुण किसमें होता है, पृथ्वी महाभूत में, इसलिए पृथ्वी महाभूत किसकी प्रधानता होगी, इस गुण में पृथ्वी महाभूत की प्रधानता होगी। कार्मुकत्व देखना, बाह्य प्रयोग करने पर शरीर के अवयवों में कठिनता उत्पन्न करता है, यह धातुओं में दृढ़ता तथा मलों का शोषण करता है। पृथ्वी महाभूत है इसलिए क्या करेगा, ये शोषण कर्म करेगी, और शोषण कर्म करेगी तो पृथ्वी महाभूत तो क्या करेगी, वात को बढ़ाएगी और कफ का शमन करेगी। अब है विशद गुण यानी कि क्लियरिटी। किसी भी पात्र में जब हम सब्जी बनाते हैं उसके बाद में वो क्या हो जाता है, चिकना हो जाता है, उसके बाद में चिकना हो जाता है, उसके बाद हम वो साबुन लगा के विम वगैरह धोते हैं ना उसको, तो एक तरह से वो जो चिकनाई थी वो मानिए आप क्लेद, ठीक है, और जो अपना जो पदार्थ था जिससे अपन ने उसको साफ किया, अपना जो शोप था, तो वो हो गया एक तरह से जो द्रव्य था उसमें था विशद गुण। उसने क्या किया, उसकी कढ़ाई जो थी अपनी बर्तन जो था उसकी चिकनाई का नाश किया, उसके क्लेदन को नष्ट किया, तो एक तरह से उसमें कौन सा गुण हो गया, विशद का गुण, तो उसे बोलते हैं क्लियरिटी। इसका मतलब होता है शालन क्रम। तो इसका मुख्य क्रम क्या हुआ, शालन, यानी कि स्वच्छ निर्बल जो क्लेद का नाश करता है, जो पात्र की चिकनाई थी उसे किसने मतलब कि खत्म किया, अपना जो अपने शोप लिया था, विम बार लिया या कुछ भी लिया उसने, तो इस तरह से क्लेद का ना, नाश किया उसने। यश शालने शक्ति ही सविष्ट है, यानी जिसके अंदर शालन कर्म करने की, जिसमें क्लेद को नष्ट करने की शक्ति होती है, उसे बोलते हैं हम विशद गुण। भौतिक संगठन देखना, अग्नि महाभूत, पृथ्वी महाभूत और वायु महाभूत, इन महाभूत की इसमें प्रधानता होती है। कार्मुक्त विशद पिच्छिल गुण के विपरीत क्लेद का शोषण करता है और रोपण करने वाला होता है, यानी कि वुंड की हीलिंग करने वाला होता है। तो ये क्या करेगा? कफ का तो नाशक होगा, ठीक है, और वात का वर्धक होगा वायु महाभूत के कारण। नेक्स्ट है पिच्छिल गुण, स्लिमिनेस। अब देखना एक अंतर है यहाँ पे, एक तो पिच्छिल है और एक है श्लक्षण। श्लक्षण जो होगा ना वो स्पर्श, मतलब कि स्पर्श में चिकना होगा सरफेसली, और पिच्छिल जो होगा ना वो पूरा चिकना होता है, चिकनाई अंदर तक होती है डीपली। तो ये थोड़ा सा थोड़ा सा डिफरेंस है, देखना। श्लक्षण में लिखा हुआ है ना, स्पर्श में चिकना होता है, सरफेसली चिकना होता है, और पिच्छिल गुण जो होता है वो जो होता है वो पूरा चिकना होता है, यानी कि सांद्र भी होगा, गाढ़ा भी होगा और चिकना भी होगा। एक तरह से दही ले सकते हैं इसके अंदर। तो वो ये क्या करता है, लेपन कर्म करता है, कोटिंग जो होती है वो वाला कर्म करता है। तो पिच्छिल गुण क्या करता है, लेपन कर्म करता है। यश लेपने शक्ति से पिच्छिल है, जिसमें लेपन करने की शक्ति होती है उसे पिच्छिल कहते हैं। तो जब लेपन कर्म करेगा तो इसमें कौन सा महाभूत होगा, जल महाभूत होगा। और कार्मुकत्व क्या करेगा, ये जीवनीय होगा, बल्य होगा, संधान कारक होगा, जोड़ने वाला, कफ कारक होगा, जल महाभूत तो कफ को बढ़ाने वाला होगा, और लेपन कर्म करता है तो किसी भी चीज की मधुर रस जो होता है वो लेपन करता है, कफ को बढ़ाता है, गुरु होता है और गुरु होता है। जल महाभूत है तो क्या करेगा, कफ को बढ़ाएगा, इसलिए पिच्छिल गुण क्या होता है, कफ का वर्धक होता है। कुछ याद नहीं करना है, लेपन कर्म, भौतिक संगठन और दोष, खत्म बात। अब आता है श्लक्षण, जो चिकना होता है, सरफेसली चिकना होता है। मुख्य कर्म होता है रोपण, यानी कि किसी भी वुंड की हीलिंग करना क्या होता है, रोपण कर्म होता है। स्पर्श में चिकना होता है। यश रोपण शक्ति से श्लक्षण है, परिभाषा है इसकी, जिस पर रोपण करने की शक्ति होती है उसे क्या बोलते हैं, श्लक्षण गुण बोलते हैं। भौतिक संगठन है अग्नि महाभूत। कार्मुक्त, ये द्रव्य शरीर में स्नेहन, चिकनापन लाते हैं, जीवनीय होते हैं, संघात कारक होते हैं, सेम वर्ण का रोपण करने वाले। तो मुख्य कर्म क्या था इसका, रोपण और बल्य होते हैं। दोष है कफ को बढ़ाने वाले और वात का शमन करने वाले होते हैं। कुछ कुछ अलग भी आ रहे हैं कि अग्नि महाभूत होते हुए भी फिर भी कफ बढ़ा रहा है, तो ये इसके अंदर कोई प्रॉपर्टी होती है ऐसी जिसी के कारण ये ऐसा होता है।
नेक्स्ट है खरगुण, यानी कि रफनेस, खुरदरा। तो लेखन कर्म, कोई मोटा आदमी है, ठीक है, ओबेसिटी है किसी के अंदर, तो ओबेसिटी है तो उसके अंदर एक्स्ट्रा क्या है, मेद है, तो स्क्रैपिंग हो गई एक तरह से, यानी कि उसे मेद को खुरच मतलब बाहर निकाला, जो एक्स्ट्रा है उसको खुरचते हुए बाहर निकालना, तो उसे बोलते हैं लेखन कर्म, यानी स्पर्श में खुरदरा। यस्य लेखनी शक्ति सा खर है, जिसमें लेखन कर्म करने की शक्ति होती है वो क्या होता है, खर होता है। तो खर है तो कौन सा रफनेस है जो खरता लेके आएगा शरीर में, जो लेखन कर्म करेंगे तो क्या महाभूत होंगे, वायु महाभूत होगा और पृथ्वी महाभूत होगा, तो वायु तो होगी होगी। कार्मुकत्व देखना, लेखन कर्म करेगा, स्क्रैपिंग करेगा, रोपण करेगा, वुंड की हीलिंग करेगा, क्लेद का शोषक होगा, जो एक्स्ट्रा फ्लूइड है अपनी बॉडी के अंदर, जो क्लेद है, जो वाटर है, जो स्नेहांश है, उसका क्या करेगा, शोषण कर लेगा और मल को शोषण कर लेगा। मल के अंदर जो एक्स्ट्रा वाटर होता है उसका शोषण कर लेता है। वात को बढ़ाएगा और कफ का नाश करेगा, इसलिए वात को तो बढ़ाने वाला होता है, तो खरगुण है तो सीधी सी बात है शरीर में रुक्षता लेके आएगा तो, और कफ को नाश करेगा, मतलब कि ओबेसिटी है, ओबेसिटी वाले व्यक्ति को बोलते हैं हम कि तू खरगुण युक्त द्रव्य खा, इसके अंदर क्या होगा, उसके वात को तो क्या कर रहे हैं अपन बढ़ा रहे हैं और उसके अंदर जो कफ है उसको क्या कर रहे हैं, कम कर रहे हैं। तो हर चीज महाभूत से सेट नहीं होगी, वैसे भी होगी। देखिएगा सूक्ष्म गुण, सूक्ष्म गुण वो होता है जैसे अ, अपने केशिकाएं होती हैं, सबसे छोटी इकाई बता रही हूँ, तो केशिकाएं होती हैं अपने ब्रेन के अंदर है, कहीं भी केशिकाएं होती हैं, छोटे से छोटे चैनल में जो चला जाता है ना वो गुण होता है सूक्ष्म गुण। जैसे मद्य होती है, अल्कोहल, उसके अंदर कौन सा गुण पाया जाता है, सूक्ष्म गुण होता है, बारीक से बारीक चैनल में प्रवेश कर जाता है और तीव्र गति से प्रवेश करता है। विष जो होता है उसके अंदर कौन सा गुण होता है, सूक्ष्म गुण होता है। देखिएगा बारीक है या पतलापन है, नाम से समझ में आ रहा है, विवरण क्रम करता है, यानी कि छोटे से छोटे चैनल में, यानी कि बारीक से बारीक स्रोतों में प्रवेश कर जाने के कारण इसे बोलते हैं विवरण। तो कौन सा कर्म करेगा ये, विवरण कर्म। अवयवों को संकुचित करने वाला गुण होता है इसके अंदर। यस्य विवरण शक्ति स सूक्ष्म है, जिसके अंदर विवरण यानी कि स्रोतों में प्रवेश करने की शक्ति होती है उसे बोलते हैं सूक्ष्म गुण। भौतिक संगठन देखिएगा, प्रवेश करेगा किसी भी चीज के अंदर तो उसमें गति होगी, तो गति होगी तो वायु महाभूत होगा, और वहां जाके कोई भी प्रभाव करेगा तो विष क्या करती है, दाह करेगी। अल्कोहल ज्यादा पी लेते हैं तो सूक्ष्म चलन में जाती है वो, तो उसके अंदर क्या होगा, अग्नि महाभूत होगा और आकाश महाभूत होगा। कार्मुक तो देखना, ये शरीर के सूक्ष्म छिद्रों, सूक्ष्म से सूक्ष्म स्रोतस के अंदर प्रवेश कर जाती है, उसी कारण इसे क्या बोलते हैं, सूक्ष्म गुण, या फिर इसे बोलते हैं विवरण कर्म।
दोष वात को बढ़ाएगा और कफ को नष्ट करेगा। स्रोतस है तो स्रोतस के अंदर कफ का ऑब्स्ट्रक्शन होता तो जाती ही नहीं, इसलिए कफ को तो क्या करेगा, नष्ट करेगा, यानी वहां के ऑब्स्ट्रक्शन को हटा देगा, क्योंकि तीक्ष्ण मतलब कि सूक्ष्म गुण है, बारीक से बारीक में जाएगा तो कफ का ऑब्स्ट्रक्शन होगा तो उसको भी क्या कर देगा, कम कर देगा, इसलिए क्या होगी, कफ का नाशक हो गई और वात को बढ़ाने वाले हो गई। नेक्स्ट अठारह नंबर, स्थूल गुण, मोटापन लाने वाला गुण। मोटापन संवरण, मोटापा लेके आना शरीर के अंदर एक तरह से गुरु गुण की तरह ही हो गया, भ्रंगण कर्म हो गया। तो संवरण का मतलब होता है शरीर में मोटापा लेके आना, ओबेसिटी को वापस से लाना, किसी के अंदर पतला है तो उसके अंदर ओबेसिटी लाना, तो उस उसे बोलते हैं स्थूल गुण। भौतिक स्वरूप के अंदर आकार में बड़े या फिर फैले हुए जो होते हैं उसे बोलते हैं स्थूल गुण। आकार में बड़ा होना, स्थूल का नाम से समझ में आ रहा है, स्थूल मतलब कि बड़ा होना, बल्कनेस। यस्य संवरण शक्ति से स्थूल है, जिसके अंदर शरीर के संवरण करने की यानी कि मोटापा करने की जिन द्रव्यों के अंदर शक्ति होती है उसे बोलते हैं संवरण कर्म करता है वो, और वो द्रव्य जो होता है उसके अंदर कौन सा गुण होता है, स्थूल गुण होता है। भौतिक संगठन स्थूल गुण किसमें होगा, ऑब्वियस सी बात है पृथ्वी महाभूत। कार्मुक्त शक्ति देखना, शरीर को स्थूल बनाने वाले और स्रोतों के अवरोध करने वाले। स्रोतों का अवरोध होगा तो क्या बढ़ेगा, कफ बढ़ेगा। स्रोतस का अवरोध हटेगा तो क्या शमन होगा, कफ शमन होगा, जैसे पिछले वाले में हो रहा था, किसमें, सूक्ष्म है, इसलिए वो क्या था, कफ का शमन करने वाला था और वात का शमन करेगा। मोटा होना है तो क्या होगा, वात क्या करती है, कृशता करती है, इसलिए वात का क्या करना है, शमन करना है और कफ को बढ़ाना है, किसी को मोटा करना है तो। नेक्स्ट है सांद्र गुण उन्नीसवां, विस्कोसिटी यानी कि गाढ़ापन यानी कि प्रसादन कर्म, जिसके अवयव अत्यंत घन हो। नहीं पढ़ना है, परिभाषा देखना। यस्य प्रसादने शक्ति, जिसके अंदर प्रसादन करने की शक्ति होती है, शरीर को स्थूल करना एक तरह से वही चीज हो गई, सांद्र यानी कि गाढ़ा हो गया तो वही हो गया प्रसादन करना, मतलब कि कफ को बढ़ाना एक तरह से, तो वही हो गया कि मोटापा लाना, गुरु गुण की तरह ही हो गया। तो पृथ्वी महाभूत के दिखता है, सेम है बिल्कुल, दोष है कफ को बढ़ाने वाला है, वात को शमन वाला है, बिल्कुल सेम चल रहा है सब कुछ। कार्मुक तो देखना, शरीर को स्थूल करने वाला तथा शरीर के अवयवों का बंधन करने वाला होता है, उसे बोलते हैं सांद्र गुण। एक लास्ट पढ़ रहे हैं आज का, बीसवा नंबर, द्रव गुण।
द्रव गुण जो होगा पतला यानी कि विडोलन करना। विलोडन कर्म कौन करता है? द्रव गुण करता है। विडोलन का मतलब होता है शरीर के अंदर क्लेद उत्पन्न करना। भौतिक स्वरूप अवयवों में श्रवण स्यदन यानी श्रावण में कारण होता है। द्रव गुण क्या होता है? लिक्विड यानी कि इक्षुरस होता है, एक तरह से द्रव हो गया और मूत्र को बढ़ा रहा है। इक्षुरस क्या करवाता है? मूत्र को बढ़ाने वाला होता है। तो द्रव्य गुण के कारण कौन सा कर्म? विडोलन कर्म, यानी कि क्लेदन करने वाला या फिर श्रवण करवाने वाला, एक्स्ट्रा फ्लूइड को निकालने वाला, तो श्रवण कर्म हो गया। यस्य विडोलन शक्ति सद्रव्य है, जिसमें विडोलन करने की शक्ति होती है उसे बोलते हैं द्रव गुण। भौतिक संगठन ऑब्वियसली द्रव है तो जल महाभूत की प्रधानता होगी। द्रव गुण क्या करता है? शरीर में क्लेद उत्पन्न करता है। दोष जो होगा वो कफ को बढ़ाने वाला होगा। आज के लिए इतना ही, बाकी पढ़ते हैं कल। Welcome. समझ में आया? ओके।